राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको एक पौराणिक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा में एक साधु की तंत्र विद्या बड़ी है या माँ कुल देवी का आशीर्वाद बड़ा है, इसमें इसका पूरा विवरण आएगा। अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो कुलदेवी माँ की जरूर लिखें। एक बार एक गांव था, उसमें कुलदेवी का एक विशाल मंदिर था। शीतल सरोवर के किनारे देवी का मंदिर था। गांव में किसी के बच्चा हो तो सर्वप्रथम देवी के मंदिर में आकर ही पूजा करते थे। विवाह के बाद वर वधु को कुल देवी के मंदिर में पूजा नहीं करवाई जाती तो विवाह की रस्म पूरी नहीं समझी जाती थी। यह प्रथा आज भी प्रचलित है। कुलदेवी की कृपा से गांव में सुख समृद्धि थी। बीमारी में देवी के तालाब का पानी जादुई असर करता था। मंदिर के आसपास लगी दूब और मिट्टी लोगों के चर्म रोग ठीक करने लगी थी। गांव के मंदिर की चर्चा आस पड़ोस के गांव में होने लगी। देवी माता के चरणों के धूल से सभी बीमारियों का इलाज होने लगा। ऐसा जानकर दूर दूर से लोग माँ के दर्शन के लिए आने लगे। गांव के जमींदार, सरपंच और मुखिया ने वहां पर तालाब, कुएं और बावड़ी बनवाई ताकि लोगों को पीने के लिए ठंडा जल मिल सके। वृक्ष लगवाए ताकि लोगों को पेड़ के नीचे बैठने के लिए ठंडी छाया मिल सके। वहाँ पे बहुत से पशु पक्षी भी आते थे जिन्हें पीने को पानी और गर्मियों की दोपहर में वे छाया में विश्राम करते। एक बार बारिश का मौसम था। गांव में भयंकर बरसात हुई। पूरा गांव बाढ़ से घिर गया। लोग घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थान पर जाने का मन बनाने लगे। कुलदेवी का मंदिर पहाड़ी की ऊंचाई पर था, इसलिए पानी वहां तक नहीं पहुंच पाया। वर्षा रुकने का नाम नहीं ले रही थी। लोग अपने अपने घरों को छोड़ने के लिए मन बना रहे थे। उसी रात पड़ोसी गांव का एक लखीराम नामक एक व्यक्ति अपनी गाय को लेकर वहां से गुजर रहा था। देवी माता के मंदिर के पास उसे थोड़ी सूखी जगह दिखाई दी तो उसने सोचा, रात को यहीं रुक जाता हूँ, सुबह आगे चलूँगा। वह मंदिर में आकर बैठ गया। बाहर सूखी जगह में उसने गाय बांध दी। थकावट के कारण शीघ्र ही उसे नींद आ गई। सपने में उसे देवी दिखाई दी। उसके हाथ में एक कलश था। देवी ने लखीराम से कहा कि यहाँ के लोग सुबह गांव छोड़कर जाने की सोच रहे हैं, तुम उनसे कहना कि वे गांव न छोड़ें। तब लखीराम बोला कि हे माँ, यहाँ तो बहुत तबाही मची है, लोग भूखे मर रहे हैं, पूरे गांव में पानी भर गया है। देवी ने कलश से एक बीज निकालकर लखीराम को दिया और कहा कि तुम इसे मठ के बाहर सूखी जगह पर लगा देना, तीन चार दिन में यह सारा पानी सोख लेगा। सुबह हुई, लखीराम की नींद खुली।
उसने स्वप्न वाली बात याद करी, पर वह मन ही मन सोचने लगा कि देवी माँ ने मुझे बीज दिया था, वो कहाँ है? वह बाहर गाय के पास आया। वह देखकर हैरान रह गया। गाय के पैरों के पास बिल्कुल वैसा ही बीज पड़ा था जैसा स्वप्न में देवी माँ ने उसे दिया था। तब तक गांव के लोग भी देवी माता के दर्शन करने के लिए वहां आए। लखीराम ने उनको देखा और उनसे कहा कि भाई, अब तुम कहाँ जा रहे हो? गांव वाले बोले कि हम देवी माँ के दर्शन करके इस गांव को छोड़कर जा रहे हैं। लखीराम ने अपने स्वप्न वाली बात गांव वालों को बताई और वह बीज भी दिखाया। गांव वाले बहुत खुश हुए। उन्होंने देवी माँ का स्मरण कर बीज को सूखी जमीन में लगा दिया। फिर सब अपने अपने घरों को लौट गए और सचमुच तीन दिन बाद ही पूरा पानी उस बीज ने सोख लिया और उन लोगों ने गांव छोड़कर जाने का विचार भी बदल दिया। थोड़ी देर बाद में वर्षा भी रुक गई, धूप निकल आई, अच्छी ठंडी हवा भी चलने लगी, पानी सूखने लगा। दिन प्रतिदिन जल स्तर भी घटता जा रहा था। लोग बहुत प्रसन्न हुए। सबने मिलकर माता के मंदिर में पूजा की। लखीराम सबसे आगे था। बाढ़ खत्म हो चुकी थी। जो लोगों ने खेती करना शुरू किया, जमीन प्यासी नहीं थी, खूब अनाज पैदा हुआ। लखीराम कुल देवी का चमत्कार देख चुका था। उसने सोचा, अब पूरा जीवन मैं यहीं रहूंगा, देवी की पूजा करूंगा। उस दिन से लखीराम गाय के साथ आश्रम में ही रहने लगा और देवी की पूजा पाठ करने लगा। समय के साथ उस बीज ने भी पेड़ का आकार ले लिया। उस वृक्ष की शाखाएं दूर दूर तक फैल गई। उन्हीं दिनों गांव में एक साधु आया। वह तंत्र विद्या जानता था। उसने गांव के बाहर समाधि लगाई। समाधि की समाप्ति पर उसने वहां एक विशाल डेरा बना लिया और तंत्र मंत्र से गांव वालों को तरह तरह के करतब दिखाने लगा। गांव के लोग उस साधु से डरने लगे। उन्होंने डेरे के निर्माण के लिए लोगों से धन मांगा और श्रमदान भी मांगा। कुछ ही दिनों में वहां एक विशाल भवन खड़ा हो गया। सिर्फ अट्टालिका की छत के लिए एक शहतीर की कमी थी। एक दिन लखीराम देवी की पूजा कर रहा था, तभी वह साधु वहां आया और लखीराम से बोला कि डेरे के निर्माण के लिए तुमने क्या योगदान दिया? लखीराम ने आदर से उसे बैठाया और विनम्रता से कहा कि महाराज, मैं माता से प्रार्थना करूंगा कि वह आपके डेरे की छत को पूरा करवा दे। उस साधु को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा, तुम क्या प्रार्थना करोगे और क्या तुम्हारी देवी मेरी मदद करेगी? मैं खुद कर लूँगा। मठ के बाहर उसने वही पेड़ देखा और वह उस पेड़ को काटने का मन बनाने लगा। लेकिन लखीराम ने कहा कि महाराज, आप इस पेड़ को मत काटिए। बाबा ने कहा, तुम हमें रोकने वाले कौन होते हो? अगर तुमने मुझे यह पेड़ काटने नहीं दिया तो मैं अपने तंत्र मंत्र से पूरे गांव को डुबो दूंगा। लखीराम चुप हो गया। उसे बाबा की अभिमान भरी बातें अच्छी नहीं लगी। थोड़ी देर बाद वह साधु एक कुल्हाड़ी लेकर आया। तब तक गांव के दूसरे व्यक्ति भी वहां आ गए। गांव के सभी लोगों ने साधु को रोकने चाहा, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं हो रही थी क्योंकि वे उसके तंत्र मंत्र से डरते थे। बाबा ने कुल्हाड़ी उठाकर जैसे ही पेड़ पर प्रहार किया तो उसमें से एक सर्प और एक कछुआ निकला। बाबा ने सर्प को मंत्र बल से वश में कर लिया, लेकिन वह कछुए को न पकड़ सके। कछुए ने उछलकर उसके पांव में काट लिया। क्षण भर में ही वह साधु मूर्छित होकर जमीन पर गिर पड़ा। लोग कुछ समझ पाते उससे पहले ही कछुआ और सर्प अंतर्ध्यान हो गए। थोड़ी देर बाद उस साधु का देहांत हो गया। लखीराम तथा गांव के अन्य लोगों ने हाथ जोड़कर कुलदेवी से प्रार्थना की। तभी वहां एक आकाशवाणी हुई। माँ कुलदेवी ने कहा, इस बाबा को उसके घमंड की सजा मिल चुकी है। मैंने उसे उसकी सजा दे दी है। तुम आदर पूर्वक अब उसका अंतिम संस्कार कर दो। घमंड कभी फलता फूलता नहीं है। यह दिखाने के लिए डेरे की अट्टालिका की छत अधूरी ही रहेगी। तुम डेरे को उतना ही आदर देना जितना कि तुम मेरे इस आश्रम को देते हो। इस घटना को सैकड़ों साल बीत गए हैं। रोहतक जिले के एक गांव में आज भी माता के मठ के पास लखीराम की समाधि है और उसके कुछ ही दूरी में एक डेरा है जिसकी छत आज भी अधूरी है। तो आज मैंने आपको एक सच्ची पौराणिक कथा सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो जय हो माँ कुलदेवी की जरूर लिखें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।